Hello everyone, welcome to Defence Plexus. My name is Naina Khan and आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो इम्पॉर्टेंट revolution in agriculture का हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, इसका पार्ट वन मैं आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुकी हूँ। जिन भी स्टूडेंट्स ने इसका पार्ट वन नहीं देखा है वो हमारे चैनल पर जाके इसको देख लो, क्योंकि वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। और उसमें मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। आज हम इसका पार्ट टू देखेंगे और उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। वीडियो को देखने के बाद उसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दिया करो। और इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो मैं तुम्हें Telegram चैनल पे प्रोवाइड करूँगी। जो भी स्टूडेंट Telegram पे हमारे नहीं जुड़े हैं वो वहाँ जाके जुड़ जाइए। I am a love army करके हम लोग का Telegram पे चैनल है और defence plexus और I am a love army हम इंस्टा पे हैं, तो जाके उसको फॉलो कर लो। स्टार्ट करते हैं आज का lecture. अच्छा, एक चीज़ और यार, ये जो तुम्हारा agriculture का टॉपिक है ना, ये तुम्हारे मोस्टली सारे एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चंस बन ही जाते हैं, ठीक है। अभी परसों यूपी ट्रिपल, अभी जो कुछ दिन पहले यूपी ट्रिपल एस सी का पेट का एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, उसमें भी यहाँ से एक क्वेश्चन आया हुआ है, वो मैंने इस वीडियो में डाला है। इस तो हम अभी आगे देखेंगे उस क्वेश्चन को भी। लास्ट वीडियो में हमने कहाँ तक डिस्कस किया था, हमने पिंक रिवोल्यूशन तक डिस्कस किया था। यहाँ पे दो चीज़ें ज़रा और ऐड कर लो, वो मैंने लास्ट वीडियो में तुम्हें नहीं बताई थी। जो गोल्डन रिवोल्यूशन है ना, इसके फादर हैं निरपक ट्यूटज, ठीक है, निरपक ट्यूटज इसके फादर हैं। और हमारा गोल्डन रिवोल्यूशन किससे रिलेटेड था, वो था तुम्हारा किससे, हॉर्टिकल्चर से, जिसमें कि आप फ्रूट्स और हनी ये सब चीज़ें थी ना, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, तो इसके फादर और ऐड कर लो, ठीक है। नेक्स्ट था तुम्हारा पिंक रिवोल्यूशन, ये भी मैंने डिस्कस किया था, अनियन और प्रान प्रॉन प्रोडक्शन से रिलेटेड था। इसके फादर कौन थे, इसके फादर थे दुर्गेश पटेल, ठीक है, दुर्गेश पटेल, इसको नोट कर लेना। और एक चीज़ और, ये फादर जो हैं इसके रिवोल्यूशंस के, ये इम्पॉर्टेंट हैं, कभी कभार वो इनके नाम भी पूछ लेता है, ठीक है, डायरेक्टली ये ना पूछ के कि किससे रिलेटेड है, फादर के नाम भी पूछ लेता है, तो इसको अच्छे से याद करना। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे ब्लैक रिवोल्यूशन, ठीक है, इसमें मैंने सारे रिवोल्यूशंस डिस्कस कर दिए हैं और ये इस वीडियो का, इस सीरीज़ का लास्ट पार्ट है, दो पार्ट्स में ये कवर हो चुका है, ठीक है। ब्लैक रिवोल्यूशन की मैं बात करूँ तो किससे रिलेटेड है, ब्लैक रिवोल्यूशन जो है तुम्हारा पेट्रोलियम प्रोडक्ट से रिलेटेड है, ठीक है। तो ब्लैक रिवोल्यूशन किससे हो गया, पेट्रोलियम से। नेक्स्ट हम देखेंगे गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन। अब एक चीज़ ज़रा यहाँ देखो, यहाँ पे था गोल्डन रिवोल्यूशन, ठीक है, जो हॉर्टिकल्चर से रिलेटेड था, और यहाँ पे है तुम्हारा गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन। तो यहाँ पे ना कंफ्यूज मत होना, ये गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन है, ठीक है, और वो गोल्डन है। तुम्हारा गोल्डन फाइबर किससे रिलेटेड है, वो है तुम्हारा जूट प्रोडक्शन से, ठीक है, जूट प्रोडक्शन से रिलेटेड है। और आप सब जानते हैं कि इंडिया में तुम्हारा जो सबसे ज़्यादा लीडिंग प्रोड्यूसर है जूट का, वो कौन सा स्टेट है? वो है तुम्हारा वेस्ट बंगाल, ठीक है। ये जूट प्रोडक्शन में नंबर वन पे आता है, ठीक है, ये भी नोट कर लेना। नेक्स्ट देखेंगे हम ग्रे रिवोल्यूशन की बात करेंगे। ग्रे रिवोल्यूशन तुम्हारा किससे रिलेटेड था? ग्रे रिवोल्यूशन था तुम्हारा फर्टिलाइज़र से रिलेटेड। किससे? फर्टिलाइज़र से रिलेटेड था। तुम्हें पता है फर्टिलाइज़र्स क्या होते हैं? agriculture में फर्टिलाइज़र्स का बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। agriculture की, agriculture में मैं एक अलग से फर्टिलाइज़र के ऊपर वीडियो लेकर आऊँगी, ठीक है, उसमें हम इंपॉर्टेंट फर्टिलाइज़र्स डिस्कस करेंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए तुम यहाँ पे ये देख लो कि ग्रे रेवोल्यूशन तुम्हारा फर्टिलाइज़र से रिलेटेड था। नेक्स्ट की बात करेंगे हम रेड रेवोल्यूशन। अच्छा, अब एक चीज़ और देखो, यहाँ पे ये है रेड रेवोल्यूशन, जैसे कि तुम्हारा किससे रिलेटेड है? मीट प्रोडक्शन से और टोमेटो प्रोडक्शन से, ठीक है। किससे? मीट प्रोडक्शन से, टोमेटो प्रोडक्शन से। अब तुम एक चीज़ नोटिस कर रहे होगे कि कहीं ना कहीं जो रिवोल्यूशंस हैं वो कोरिलेट कर रहे हैं जो भी हमारा प्रोडक्ट है उसके कलर से, तो तुम ईजिली याद कर लोगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो पिंक रिवोल्यूशन था, तो पिंक में ये मत करना कि अनियन को रख दिया और प्रॉन को रख दिया, नहीं। पिंक में ये मत करना कि तुमने मीट को रख दिया या फिर आ, क्या कहते हैं टोमेटो को रख दिया, नहीं, वह वो तुम्हारा रेड रिवोल्यूशन का पार्ट है और ये पिंक जो है तुम्हारा ये अनियन रिवोल्यूशन का पार्ट है, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं बात कर रही थी तुमसे रेड रिवोल्यूशन की, और यहाँ पर रेड रिवोल्यूशन के फादर कौन थे? The most important, most important कौन है? विशाल तिवारी, ठीक है। विशाल तिवारी हैं तुम्हारे किसके फादर? रेड रिवोल्यूशन के फादर। ओके, अब मैं बात करूं अगर नेक्स्ट की, ठीक है। अभी जब हम ये ना आ, सारे रिवोल्यूशन कंप्लीट कर लेंगे तो हम एक बार एक बार फटाफट उस पर ना रिवाइज़ कर लेंगे ताकि तुम लोग को कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। राउंड रिवोल्यूशन की मैं बात करूँ तो राउंड रिवोल्यूशन है तुम्हारा किससे रिलेटेड? वो है तुम्हारा पोटैटो प्रोडक्शन से। भैया पोटैटो भी तो राउंड होता है, ठीक है, तो उससे कोरिलेट कर लेना है इसको कि राउंड रिवोल्यूशन है तो वो तुम्हारा किससे है? पोटैटो प्रोडक्शन से, ठीक है। नेक्स्ट की मैं बात करूँ सिल्वर रिवोल्यूशन। देखो सिल्वर रिवोल्यूशन तुम्हारा कई सारी चीज़ों से रिलेटेड है। सिल्वर रिवोल्यूशन है तुम्हारा एग प्रोडक्शन से, ठीक है, और पोल्ट्री प्रोडक्शन से, ठीक है। तो ये तुम्हारा हो जाएगा सिल्वर रिवोल्यूशन। और इसमें इसके इससे रिलेटेड रिलेटेड पर्सन कौन है? फादर तो मैं नहीं कहूँगी, ठीक है, क्योंकि इंदिरा गांधी जो हैं वो तुम्हारी हैं सिल्वर रिवोल्यूशन से रिलेटेड, ठीक है। उस टाइम पे ही इंदिरा गांधी ने, जब इंदिरा गांधी का टाइम पीरियड चल रहा था, तब इन्होंने ही क्या किया था, ये सिल्वर रिवोल्यूशन लेकर आई थी। इन्होंने सजेस्ट किया था, उसमें इन्होंने क्या किया था कि जो भी हेंस हैं, ठीक है, उनमें हाइब्रिड हेंस से क्या कर रही थी ये, उसके थ्रू ये प्रोडक्शंस जो थी एग और पोल्ट्री की यील्ड को ये इंक्रीज़ कर रही थी, ठीक है। उसमें ये, ये उसमें मतलब ये था कि भाई हाइब्रिड हेंस हैं तो उससे क्या होगा कि फिर आपके एग प्रोडक्शन ये सब चीज़ें इंक्रीज़ होती हैं, ठीक है। वो बायोटेक्नोलॉजी का पार्ट है जो ये हाइब्रिड वगैरह पोर्शन होता है तुम्हारा, ठीक है। तो यहाँ पे सिल्वर प्रोडक्शन जो है ये तुम्हारा हो गया किससे रिलेटेड, ये हो गया तुम्हारा एग प्रोडक्शन और पोल्ट्री प्रोडक्शन से। नेक्स्ट की मैं बात करूँगी, ठीक है, नेक्स्ट है तुम्हारा वाइट रिवोल्यूशन। अच्छा, ये इम्पो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी जब वीडियो स्टार्ट हुई थी तब मैंने तुम्हें बताया था ना कि यूपी ट्रिपल एस सी में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी के सेट टू में ये क्वेश्चन पूछा गया था। ये क्वेश्चन एज इट इज़ आया था, उसमें उसने जन तुमसे पूछ लिया था कि ये बता दो भैया वाइट रिवोल्यूशन के फादर कौन हैं, ठीक है। देखो वो क्वेश्चन यहाँ पे है, वाइट रिवोल्यूशन के जो फादर हैं वो है वर्गीस कुरियन, ठीक है, ये है वाइट रिवोल्यूशन के फादर, ठीक है। और दूसरी चीज़, वाइट रिवोल्यूशन को तुम ऑपरेशन फ्लड भी कहते हो, ठीक है, वाइट रिवोल्यूशन को तुम ऑपरेशन फ्लड भी कहते हो। और ये किससे रिलेटेड है तुम्हारा? मिल्क प्रोडक्शन से। इंपॉर्टेंट देखो मैंने यहाँ पे लिखा भी है, इंपॉर्टेंट है। तो तुम्हारा वाइट रिवोल्यूशन जो था वो था तुम्हारा मिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड। इसमें क्या हो गया था, इसमें ये एम रखी गई थी कि भाई अपनी हमारी कंट्री में मिल्क प्रोडक्शन हमें क्या करना है, हमें इंक्रीज़ करना है, ठीक है, इंक्रीज़ करना है क्या, मिल्क प्रोडक्शन। और इसके फादर कौन हो गए, वर्गीस कुरियन, ठीक है। नेक्स्ट की मैं बात करूं, कौन, प्रोटीन रिवोल्यूशन। देखो ये प्रोटीन रिवोल्यूशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, एक्चुअली में ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रोटीन रिवोल्यूशन जो था तुम्हारा, इसको हम सेकंड ग्रीन रिवोल्यूशन कहते हैं। क्यों कहते हैं इसको? सबसे पहले ये देखो कि इसको स्टार्ट किसने किया था, देन मैं तुम्हें बताऊंगी फिर आगे। देखो प्रोटीन रिवोल्यूशन जो था ना तुम्हारा, ये किसने स्टार्ट किया था? ये किया था हमारे honourable prime minister Shri Narendra Modi ji ने। और किसने किया था? अरुण जेटली, ठीक है, फॉर्मर जो कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे, इन्होंने ये रिवोल्यूशन स्टार्ट किया था। कब स्टार्ट किया था भैया? ये स्टार्ट किया था इन्होंने 2014 में। किसने? अरुण जेटली ने सजेस्ट किया था इस रिवोल्यूशन को, ठीक है, 2014 में। देखो अब ये किससे रिलेटेड था, तुम्हारे दिमाग में ये बात आ रहा आ रही होगी। देखो ये ग्रीन, ये जो रिवोल्यूशन था ना, इसको इन्होंने सेकंड ग्रीन रिवोल्यूशन कहा। इन्होंने क्यों कहा, इसमें इन्होंने क्या क्या कंसीडर किया था, इन्होंने इसमें ग्रीन रिवोल्यूशन भी लिया था, इन्होंने इसमें ग्रीन रिवोल्यूशन लिया था। और इन्होंने इसमें क्या लिया था, इसमें इन्होंने लिया था, इन्होंने इसमें ग्रीन रिवोल्यूशन लिया था और इसमें इन्होंने ब्लू रिवोल्यूशन लिया था, ठीक है, ग्रीन लिया था प्लस ब्लू लिया था और लिया था तुम्हारा जो भी प्रोटीन प्रोटीन प्रोडक्शन में जो यूज़ होते हैं ना, जो भी प्रोडक्ट, उनकी, उनको इंक्रीज़ करने के लिए ये आया था। तो ये किस किस से रिलेटेड हो गया था, ये रिलेटेड हो गया था ग्रीन रिवोल्यूशन जिसमें कि प्लांट्स आ जाते हैं, ब्लू रिवोल्यूशन जैसे कि हमने देखा उसमें फिशेज आ जाती हैं, और प्रोटीन में तुम्हारे कौन कौन आ जाते हैं, जैसे कि तुम्हारा ये सोयाबीन हो गया, और इन सब चीज़ों से जिसमें भी प्रोटीन और तुम्हारे लेग्यूम्स हो गए, जैसे कि राजमा होता है तुम्हारा, ठीक है, और तुम्हारा ये सब चीज़ें होती हैं, इन सब चीज़ों का प्रोडक्शन के लिए ये स्टार्ट किया गया था। कौन सा? प्रोटीन रिवोल्यूशन। और किसने स्टार्ट किया था? ये स्टार्ट किया था by PM and former finance minister Arun Jaitley. अच्छा, इस इनसे रिलेटेड आपको एक बात और भी पता है कि दिल्ली में जो तुम्हारा फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है, ठीक है, उसका नाम चेंज भी करके अरुण जेटली स्टेडियम रख दिया गया था। ये करंट सेक्शन में शायद सबको पता ही होगा, ठीक है। देखो हमने सारे रिवोल्यूशंस यहाँ पर डिस्कस कर लिए, इससे ज़्यादा और कोई रिवोल्यूशन नहीं होते हैं। जितने भी रिवोल्यूशंस थे हम डिस्कस कर चुके हैं। एक बार फटाक से सबका रिवीजन कर लेते हैं। देखो ब्लू रिवोल्यूशन तुम्हारा फिश प्रोडक्शन से रिलेटेड था, फादर कौन थे? अरुण कृष्णन। ब्राउन रिवोल्यूशन तुम्हारा लेदर और कोकोआ से रिलेटेड था। नेक्स्ट था तुम्हारा गोल्डन रिवोल्यूशन, ठीक है, और एक होता है तुम्हारा golden fibre revolution. Golden revolution तुम्हारा हॉर्टिकल्चर से, फादर कौन थे? निरपक टिटज। और पिंक रिवोल्यूशन में तुम अनियन और प्रॉन की बात कर रहे थे, और फादर कौन थे? दुर्गेश पटेल। नेक्स्ट था तुम्हारा ब्लैक रिवोल्यूशन जो किससे रिलेटेड था? पेट्रोलियम प्रोडक्ट से, ठीक है। और फिर था तुम्हारा गोल्डन फाइबर जिसकी मैं बात कर रही थी, गोल्डन फाइबर रिवोल्यूशन तुम्हारा जूट प्रोडक्शन से, ठीक है। नेक्स्ट हो गया तुम्हारा कौन सा? ग्रे रिवोल्यूशन जिसमें हम फर्टिलाइजर्स की बात करते हैं, ठीक है। रेड में कौन है? मीट प्रोडक्शन और टोमेटो, और इसके फादर थे विशाल तिवारी। और हमारा फिर लास्ट में था क्या कि राउंड रिवोल्यूशन। राउंड रिवोल्यूशन में तुम पोटैटो की बात कर रहे थे। सिल्वर में तुम किसकी? एग और पोल्ट्री प्रोडक्शन की बात कर रहे थे, इंदिरा गांधी जी थी उस समय, इन्होंने स्टार्ट किया था। नेक्स्ट की मैं बात करूँ तो तुम्हारा था वाइट रिवोल्यूशन, ठीक है, जो कि इंपॉर्टेंट था। और किस, इसके फादर कौन है? वर्गीस क्यूरेन, ठीक है। और किससे रिलेटेड था? मिल्क प्रोडक्शन से। और वाइट रिवोल्यूशन को तुम ऑपरेशन फ्लड भी कह रहे थे। प्रोटीन रिवोल्यूशन की मैं बात करूँ, किसने स्टार्ट किया था? पीएम एंड अरुण जेटली जी ने। और इसको हम सेकंड ग्रीन रिवोल्यूशन कह रहे थे। क्यों कह रहे थे? क्योंकि इसमें हमने क्या क्या कंसीडर किया था? इसमें हमने ग्रीन रिवोल्यूशन और फिश ब्लू रिवोल्यूशन और तुम्हारा क्या था? प्रोटीन प्रोडक्शन, ये हमने डिस्कस किया था। देखो ये थे आज के लेक्चर के सारे क्वेश्चन। आई होप यहाँ यहाँ तक तुम्हें समझ में आया होगा, ठीक है। जितने भी रिवोल्यूशंस थे मैंने डिस्कस कर लिए, इनको अच्छे से याद कर लेना। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। और इसकी पीडीएफ तुम्हें Telegram पे मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।